Monoatomic gas pressure P1 and volume V1 is compressed adiabatically to one eighth of its original volume. The what is the final pressure of the gas? ठीक है भैया, कौन सा प्रोसेस है? एडियाबैटिक। ठीक है, इसका भी रिलेशन मैंने पीछे जस्ट बताया हूँ। ठीक है, फ़िलहाल हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। हमारे पास कह रहा है कि कंप्रेस्ड हो रहा, पहले ए पे था, कंप्रेस्ड होके कहाँ पे चला गया? बी पे। पहले pressure कितना है? P1 और volume V1, बाद में pressure पता नहीं है, बता दीजिए। और बाद में जो volume हो जा रहा है वो V1 divided by eight हो रहा है। और ये कौन सा प्रोसेस है? एडियाबैटिक प्रोसेस है। अच्छा, एडियाबैटिक प्रोसेस में P और V में रिलेशन बताए थे, P V की power gamma equal to constant. आपको P2, अब ये तो याद रखिए ही रखिए, लेकिन ये जो रिजल्ट है इस तरीके से बनता है, P V की पावर गामा, ठीक है, P1 V1 लिख सकते हो, P2 V2 की पावर गामा, तो लिख सकते हैं P2 divided by P1 equal to V1 divided by V2 की होल पावर गामा। आप ये रिलेशन अगर हो सके तो आप नोट कर लीजिए, और अक्सर अक्सर क्वेश्चन में यही फॉर्मेट यूज हो रहा है तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग इसमें सॉल्व करना है बस। V1 की वैल्यू कितना दिया है, V1 रहने दीजिए, V2 कितना है, V1 divided by eight है, यहाँ गामा है। ठीक है, ठीक है ना जी। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये ऊपर चला जाएगा, तो ये 8 हो गया और पावर गामा हो गया। ठीक है, अब ये कह रहा है कौन सा, monoatomic gas. अच्छा, इसमें गामा की वैल्यू नहीं दिया है, हमने आपको तरीका सिखा रखा हूं। वैसे monoatomic gas, diatomic gas, polyatomic के आप गामा की वैल्यू लर्न करके जाइएगा। ठीक है, फिलहाल मैं निकाल दे रहा हूं। अगर monoatomic gas के लिए गामा निकालेंगे तो ये होगा सीपी अपॉन सीवी, और सीवी मैंने बताया था एफ आर बाई टू होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम इसका थ्री हो जाएगा। अच्छा, CP minus CV equal to R होता है, तो सीपी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर प्लस सीवी हो जाएगा, ये R plus three R by two, तो ये कितना आएगा जी, फाइव आर बाई टू। यहाँ पर रखिए फाइव आर बाई टू, यहाँ पर रखिए थ्री आर बाई टू, ये कट जाएगा तो कितना आएगा, फाइव बाई थ्री। ये फाइव बाई थ्री बुक में भी दिया रहता है, एनसीईआरटी में भी दिया है, आप उसे नोट करके शॉर्ट नोट्स में ही नोट करें। अब सोचिए जो मैंने ये लिखा इसमें टाइम तो लगा ना, अगर ये टाइम आपका एग्जाम में चला जाता है उतनी देर में पड़ोसी वाला दो क्वेश्चन को सॉल्व कर ले। टाइम सेव करने का तरीका सीखना पड़ेगा, कुछ चीजें याद करनी है। ये क्या है, monoatomic gas के लिए फाइव बाई थ्री, तो यहाँ डायरेक्ट रखते ना, और डायरेक्ट क्या रखते हैं, ये एट है, इसको लिखेंगे टू की पावर थ्री, और गामा यहाँ पर क्या है, फाइव बाई थ्री। डायरेक्ट ये कट गया हमारा थ्री से थ्री, तो ये आ गया टू की पावर फाइव, ये हमारा है P two divided by P one. इसको सिंप्लीफाई करिए, पी टू इक्वल टू कितना आया, टू की पावर फाइव पी वन।
मतलब अगर आप बेसिक फंडामेंटल को नोट करते हैं तो एग्जाम में हेल्प करता है। अगर आप नोट नहीं करना चाहते हैं, इग्नोर करेंगे, वो आपको इग्नोर कर देगा एक ही क्वेश्चन में। अगर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में अगर आपको दो मिनट लगता है तो समझ लीजिए आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। आप कैसे भी करिए, स्पीड बढ़ाइए, एक मिनट में एक क्वेश्चन लगना चाहिए। जो क्वेश्चन दो मिनट में लगता है उसे एग्जाम में लगाना ही नहीं है। जब पूरा पेपर सॉल्व हो जाए तब लास्ट में लगाइए। और ऐसा पेपर का स्ट्रेटजी भी बनाइए कि पेपर जो है आपका कम से कम दो घंटे में, मतलब एक घंटा सेव करना है आपको। लास्ट का एक घंटा अगर आप सेव कर लेते तो रिमेनिंग क्वेश्चन उसमें सॉल्व हो जाएगा। और ये होगा कैसे, आपको कुछ चीजें, अब जैसे मान लो हमें खुद से करना होता, मुझे आपको बताना ना होता, तो मुझे पहले से पता P two upon P one, V one upon V two की पावर गामा होता है। ये कह रहा है कि वी वन बाई एट है तो ये मन में हो जाएगा V one upon V one by eight, तो एट ऊपर चला जाएगा टू की पावर थ्री, और गामा की वैल्यू फाइव बाई थ्री होता, थ्री से थ्री कट गया, टू की पावर फाइव, टू की power thirty two, thirty two P one direct tick कर देता। तो यही है, जैसे हमारा लेक्चर कोई देख रहा है उसको लग रहा है काफी लेंदी है, मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, खुद सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, मेरी बात समझने का प्रयास करिए। अगर देख रहे हो बहुत सारे बच्चे एकदम बिल्कुल हैप्पी मोड में आ गए हैं, मेरे प्लेटफॉर्म पे आके काफी चीजें जबरदस्त तरीके से सीखना शुरू कर दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखे रहिए। अगर आप बाद में भी करते हैं, लाइव नहीं ज्वाइन कर पा रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन उसे नोट जरूर करिएगा। आप पढ़ लिए हैं, नोट्स नहीं बनाए हैं, फिर भी मिस हो जाएगा आपका। फिर एक पेपर दे के आओगे तो फिर लगेगा सर पढ़ा दिए थे आपने कर नहीं पाया है। ये कितना होगा जी, इसको करेंगे टू की पावर फाइव। इसको देखो ये चीजें याद ही कर लो ऐसे, एक दो तीन चार पाँच, four eight sixteen thirty two, कितना जी थर्टी टू। तो ये आ गया हमारा थर्टी टू पी वन आ रहा है, तो इसका हमारा आंसर जो टिक करने वाले हैं डी ऑप्शन करेक्ट है।